काजोल देवगन, earlier known as काजोल मुखरजी, was born on 5th of August 1974 in Mumbai to the मुखरजी समर्थ फिल्म फैमली of Bengali-Marathi descent. उनकी मदर तनूजा एक अक्ट्रिस थी. वहीं उनके पिता शोमु मुखरजी, फिल्म दिरेक्टर और प्रोडूसर थे. काजोल ने स्कूल की पढ़ाई पंच गनी के सेंट जोजफ में कम्पलीट की. उन्हें किताबे पढ़ने का बहुत शौक था और एक्स्ट्रा कालिकिलर अक्टिविटीज जैसे आक्टिंग में भी वो बहुत इंट्रेस्टिट थी. उन्होंने बॉलिवुड में अपना डेब्यू किया अपनी मॉम के साथ in the year 1992 with the movie बेखुदी. पहली ही मुवी बॉक्स ओफिस पर फ्लॉप हो गई. लेकिन काजोल के परफॉर्मंस के चलते उन्हें बाजिकर के लिए साइन किया गया. और ये मुवी बनी उनके करियर की पह और फिर काजोल को मिला worldwide recognition. इस मुवी ने काजोल को Film Fair for the Best Actress का अवर्ड भी जिताया. और आज भी मुंबई के मराथा मंदर थेटर में इस मुवी की screening होती है. फिर उन्होंने गुप्त के लिए Best Actress in a Negative Role का अवर्ड भी जीता. देन एक साल में तीन बड़ी मुवीज. प्यार किया तो डरना क्या, कुछ-कुछ होता है और प्यार तो होना ही था. इन तीनों फिल्म्स ने काजोल को हिंदी सिनेमा की ideal actress बना दिया. कई अवर्ड जितवाय और नया मुकाम दिया. 1999 अपने करियर के पीक पर काजोल ने अज काजोल ने तीनों बड़े खांस के साथ मुवीज की और उनकी हिरोईन बनी. अब तो काजोल दो बच्चो की मा है. अपार्ट फ्रम बॉलिवुड, काजोल अपने हबी अजय की ओफिस प्रोडक्शन का काम भी देखती है. सोशल अक्तिविटीज में भी निखर के सामने आत काम भी निखर के सामने आता है.